आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is 2 ampere current is flowing in a circular coil of N turn having 10 centimeter radius. The flux density at its center is 0.126 into में 10 raised to power minus का 2 weber per meter square. The value of N is. Okay, तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या है कि 2 एम्पेयर का जो करंट है आ, वो फ्लो हो रहा है किसमें, एक सर्कुलर कोयल में। ओके, तो लाइक दिस यहाँ पे देखो ये मेरा क्या है, एक सर्कुलर कोयल है और यहाँ पे इसका जो रेडियस गिवन है वो गिवन है 10 सेंटीमीटर। ओके, रेडियस जो गिवन है यहाँ पे इसका 10 सेंटीमीटर है और इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है लाइक दिस वो 2 एम्पेयर का करंट इसमें फ्लो हो रहा है। और यहाँ पे जो फ्लक्स डेंसिटी है एट इट्स सेंटर वो दिया है यहाँ पे हमें, तो flux density V is equal to zero point one two six into में ten raise to power minus का टू और weber per metre square. Okay, और यहाँ पे जो करंट की वैल्यू है वो कितना फ्लो हो रहा है इसमें 2 एम्पियर, और ये जो कोयल है नंबर ऑफ टर्न्स इसमें एन है तो हमें एन की वैल्यू बतानी है यहाँ पे। ओके, और यहाँ पे इसका रेडियस जो है वो गिवन है हमें 10 सेंटीमीटर। ओके, तो आर इसको चेंज कर लेते हैं, 10 इंटू में ten raise to power minus का 2 मीटर। ओके, तो यहाँ पे देखो जो मैग्नेटिक हमारा फ्लक्स डेंसिटी है, okay, at the centre of the circular coil, उसका फॉर्मूला क्या होता है, V is equal to mu naught N I, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स इसमें एन है और अपॉन में टू आर। ओके, तो यहाँ से देखो एन की कितनी वैल्यू आएगी, एन की वैल्यू अगर फाइंड करेंगे तो वी ये आ जाएगा टू वी आर और अपॉन में क्या आ जाएगा mu naught I. Okay, so N is equal to ये आ जाएगा टू और यहाँ पे फ्लक्स डेंसिटी की वैल्यू है zero point one two six. Okay, और इंटू में ten raise to power minus का टू और रेडियस यहाँ पे कितना है टेन इंटू में ten raise to power minus का टू। ओके, और अपॉन में म्यू नॉट क्या होता है यहाँ पे मेरा परमेबिलिटी होता है, उसकी वैल्यू होती है फोर पाई इंटू में ten raise to power minus का सेवन और करंट जो है यहाँ पे कितना फ्लो हो रहा है टू एम्पेयर का। ओके, तो यहाँ से देखो टू से टू कैंसिल आउट हो रहा है यहाँ पे मेरा। ओके, और यहाँ पे देखो इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो n is equal to zero point one two six और ये कितना आ जाएगा यहाँ पे देखो ten raise to power minus का फोर। ओके, और यहाँ पे एक टेन कम हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ये बचेगा ten raise to power minus का थ्री। ओके, और ten raise to power minus का सेवन है तो ऊपर जाके ये प्लस का सेवन हो जाएगा और अपॉन में क्या आ जाएगा यहाँ पे हमारा फोर पाई। ओके, तो यहाँ पे देखो इसको सोल्व करते हैं तो ये आ जाएगा यहाँ पे हमारा कितना n is equal to ये आएगा यहाँ पे हमारा zero point वन टू सिक्स और टेन रेज टू पावर यहाँ पे कितना बचेगा, देखो थ्री कम कर देंगे तो यहाँ पे फोर पावर बच जाएगा अपन में फोर इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर। ओके, तो यहाँ से देखो एन की जो वैल्यू है वो कितनी आएगी, यहाँ से ये आ जाएगा zero point one two six into में टेन रेज टू पावर फोर और अपॉन में ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे ये आ जाएगा मेरा, ओके, तो फोर इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर, यहाँ पे ये आएगा मेरा ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स के इक्वल। ओके, सो एन की वैल्यू यहाँ से देखो कितनी आ जाएगी, आ, हमारा कितना दिया है zero point one two six, okay, और डिवाइडेड बाई ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स करेंगे यहाँ से, तो यहाँ पे ये आ जाएगा देखो zero point zero one zero zero और three one eight, okay, three one eight, okay, और इंटू में ten raise to power four. Okay, तो यहाँ पे देखो इसको मैं लिख सकता हूँ एन को zero one two three four, okay, तो इसको लिख सकता हूँ हंड्रेड पॉइंट थ्री वन, ओके, और एन जो जस्ट नियरली इक्वल टू लिख सकता हूँ यहाँ से मैं हंड्रेड। ओके, तो नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ पे हमारे कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे हंड्रेड। ओके, तो this is my answer for this question. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।